संसद का सत्र शुरू हो चुका है। मेरे साथ में इस हाउस के सबसे यंगेस्ट एमपी हैं राज्यसभा के राघव चड्ढा हैं। चड्ढा जी, क्या मुद्दे रहने वाले हैं आज का आपका पहला दिन इस सत्र का, क्या सोच के गए हैं?
देखिए, आज एक नए अध्याय का, एक नई पारी का अपने जीवन में शुरुआत करने जा रहा हूँ। गुरु महाराज के, गुरु साहब के दरबार में अरदास करके आया हूँ कि मुझे इतना समर्थ और बल दें कि मैं सही रास्ते पे चल के पंजाब के हकों की लड़ाई सदन के भीतर लड़ सकूँ और जो ज़िम्मेदारी मुझे Bhagwatn mann साहब ने, अरविंद केजरीवाल जी ने दी है, उस ज़िम्मेदारी पे मैं खरा उतर सकूँ। और पहला दिन है आज और कोशिश करूँगा पंजाब के हकों की लड़ाई लड़ूँ। बहुत सारे मुद्दे हैं पंजाब के, पंजाब यूनिवर्सिटी के केंद्रीकरण से लेकर पंजाब के किसानों के हित की बात, पंजाब में कोयले की सप्लाई को कम किया जा रहा है वहाँ से लेकर बीबीएमपी की बात, सारे विषयों पर मजबूती से अपना पक्ष रखेंगे।
अहम दिन आज ये भी है कि राष्ट्रपति का चुनाव है और आपकी पार्टी ने तय किया यशवंत सिन्हा का पक्ष लेना, जबकि एनडीए के जो उम्मीदवार हैं द्रौपदी, उनका ज़्यादा समर्थन दिख रहा है। लेकिन आपको क्यों लगता है यशवंत सिन्हा को जीतना चाहिए?
देखिए, आम आदमी पार्टी ने यह फैसला लिया है कि यशवंत सिन्हा साहब को सपोर्ट करें और बेहतरीन शख्सियत है।
हम्म।
मेरा मानना है कि एक निष्पक्ष और बहुत बढ़िया राष्ट्रपति के तौर पर वो साबित होंगे और हमारी उन्हें शुभकामनाएं, उन्हें वोट भी देंगे।
जो अनब्रांडेड आइटम्स हैं उन पर जीएसटी आज से लागू हो रहा है, तो क्या ये भी मुद्दा रहेगा आम आदमी से जुड़ा हुआ मुद्दा है?
देखिए, दो ऐसी बीमारियां हैं जो आज इस देश के हर गांव, हर गली, हर कस्बे, हर पिंड, हर घर तक पहुंच गई हैं, लेकिन केंद्र सरकार उस पर चर्चा नहीं कराती, ना सदन के अंदर ना सदन के बाहर।
हम्म, हम्म,
वो हैं बेरोजगारी और अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन, महंगाई।
हम्म।
अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन, बेरोजगारी और महंगाई दो ऐसी बीमारियां हैं जिनका मुद्दा आम आदमी पार्टी जोर शोर से सदन के भीतर उठाएगी।
पहले आप सिर्फ तीन थे, अब दस हो गए हैं, तो लग रहा है ज़्यादा बुलंद आवाज़ होगी।
अब बिल्कुल, अब आवाज़ भी बुलंद होगी और साइज हमारा <clears throat> parliamentary party का बड़ा है, मजबूती से आवाज़ उठाने का मौका, चौथे सबसे बड़े दल बन गए हैं तो बहुत मान सम्मान दिल्ली पंजाब के लोगों ने बख्शा है।
चौथे दल बन गए हैं आप।
कोशिश करेंगे कि उनकी उम्मीदों पे खरे उतरें और आज कहीं ना कहीं देश भर में भी देखें तो विपक्ष सिर्फ आम आदमी पार्टी ही बचा है।
हम्म।
कांग्रेस ने तो अपने घुटने भाजपा के सामने टेक दिए हैं, तो अरविंद केजरीवाल जी और आम आदमी पार्टी इकलौता विपक्ष है भाजपा का।
हम्म।
उस विपक्ष का हम प्रतिनिधित्व एक प्रकार से सदन के भीतर करेंगे।